Hello my dear students, good evening all. तो करंट अफेयर के लिए एक रिवीजन को सीरीज जो हमने शुरू की थी उसी में आगे बढ़ते हैं। अनाउंसमेंट पार्ट देख लें पहले। पहले के अनाउंसमेंट पार्ट देख लें। एक प्राइस इंक्रीज का है, GATE and ESE civil, ऐसे ही मैकेनिकल के लिए, ऐसे ही ईसी इलेक्ट्रिकल के लिए। Civil फिर मैकेनिकल फिर ईसी इलेक्ट्रिकल, सेम चीज़ है। रेफरल कोड मैंने बताया GS live, referral code GS live. ये Civil का रिजल्ट है इस बार का, जनवरी अट्ठारह उड़ान बैच, ये स्टार्ट हुआ कुछ दिन पहले। देखिए बुनियाद नाम से बैच है। क्या क्या इसके यूएसपी हैं, क्या बेनिफिट्स हैं वो लिखे हैं। मिशन आईआरएमएस 2023, IRMS GATE plus UPSC GS combo. उनतीस तारीख को ये ऑल इंडिया मॉक टेस्ट है GATE के लिए, all India mock test GATE के लिए उनतीस तारीख को लास्ट पेपर है इसका इस मंथ में। All India mock test GATE twenty ninth को लास्ट पेपर है इसका। फ्री इनरोलमेंट कर सकता है कोई भी, कोड मैंने बताया जीएस लाइव। करंट में जहाँ तक हमने डिस्कस किया था उसके आगे देखते हैं फिर। अब पिछली क्लास में फील्ड्स मेडल तक बताया था हमने, Nobel prize, Abel prize, Fields medal, एक अवार्ड रामानुजन प्राइज बताया था पिछली क्लास में। रामानुजन प्राइज तीन संस्थाएं हैं ये मिलकर देते हैं। एक है department of science and technology, ये इंडिया का अपना ministry of science and technology का पार्ट। एक है आईसीटीपी, इटली की संस्था है, और एक IMU Berlin Germany. Ramanujan prize DST, ICTP और आईएमयू तीन संस्थाएं मिलकर देते हैं। राइजिंग कंट्री जो है, डेवलपिंग कंट्री जो है, उसका कोई यंग मैथमेटिशियन को दिया जाता है। राइजिंग कंट्री का यंग मैथमेटिशियन 45 ईयर से कम एज का ये अवार्ड दिया जाता है। राइजिंग कंट्री का कोई यंग मैथमेटिशियन 45 ईयर से कम एज का उसके लिए है। हाल फिलहाल में मिला नीना गुप्ता, 2021 में नीना गुप्ता। एक अवार्ड है Pritzker prize. Pritzker prize architecture के क्षेत्र में सबसे बड़ा सम्मान, आर्किटेक्चर का नोबल बोलते हैं इसको। आर्किटेक्चर के क्षेत्र में सबसे बड़ा सम्मान, इसको आर्किटेक्चर का नोबेल प्राइज कहा जाता है। The international prize which is awarded each year to a living architect for significant achievement was established by the Pritzker family of Chicago through their Hayat Foundation, 1979. Hayat Foundation 1979. इसमें एक लाख अमेरिकी डॉलर ब्रॉन्ज मेडल ये दिया जाता है। आर्किटेक्चर के क्षेत्र का नोबेल प्राइज है ये। आर्किटेक्चर में सबसे बड़ा सम्मान प्रिट्जकर प्राइज जो हाल फिलहाल में दिया गया, दिए बेडो फ्रांसिस कैर, दिए बेडो फ्रांसिस कैर, बुर्किना फासो अफ्रीकन कंट्री है, उसके हैं ये। 2022 में फ्रांसिस कैर को मिला प्रिट्जकर प्राइज। प्रिट्जकर आर्किटेक्चर के क्षेत्र का सबसे बड़ा सम्मान, आर्किटेक्चर के क्षेत्र में सबसे बड़ा सम्मान। एक है Pulitzer prize. Pulitzer prize question आता है, पुलित्जर प्राइज किसको मिला, तो एक तो इसमें ध्यान रखें journalism, journalism, music and literature category अगर पूछा जाए, journalism, literature and musical category within the US, America देता है award. The Pulitzer, the Pulitzer Prize is an award for achievements in newspaper, magazine, online journalism, literature and music composition within the US. It was established in 1917 by provision in the will of Joseph Pulitzer. तो ये क्लियर हो गई बात। 2022 में अब कई कैटेगरी में दिया जाता है, कई सारी कैटेगरी हैं इसमें। पब्लिक सर्विस कैटेगरी के लिए पिछले साल न्यूयॉर्क टाइम्स और 22 में वॉशिंगटन पोस्ट को मिला ये अवार्ड। अगर देखें तो 21 और 22 दो साल का देखें, पब्लिक सर्विस कैटेगरी, वैसे तो कई कैटेगरी में अवार्ड दिया जाता है, पब्लिक सर्विस कैटेगरी इसमें इंपॉर्टेंट है। पब्लिक सर्विस कैटेगरी में इस बार वॉशिंगटन पोस्ट, पिछली बार न्यूयॉर्क टाइम्स को। वॉइस वगैरह सबको क्लियर है?
वॉइस सबको क्लियर आ रही है? हम्म। एक अवार्ड है गुलिर्मो कानो, इसको यूनेस्को प्रेस फ्रीडम प्राइज भी कहते हैं। Guillermo Cano South American country Colombia के थे ये, इनको मार दिया गया था इसलिए इनके नाम पर ये अवार्ड है। गुलिर्मो कानो कोलंबिया के थे, साउथ अमेरिकन कंट्री, इनको मार दिया गया था तो इसको यूनेस्को प्रेस फ्रीडम प्राइज के नाम से भी जाना जाता है। गुलिर्मो कानो या यूनेस्को प्रेस फ्रीडम प्राइज के नाम से जाना जाता है। गुलिर्मो कानो या यूनेस्को प्रेस फ्रीडम प्राइज 2021 के लिए दिया गया था मारिया रेसा, 2021 के लिए मारिया रेसा। और 2022 में बेलारूस की एक संस्था Belarusian association of journalist, Guillermo Cano को ही यूनेस्को प्रेस फ्रीडम प्राइज भी कहते हैं। 2022 में बेलारूस की संस्था को दिया गया। क्या है प्राइज का बैकग्राउंड? क्रिएटेड इन 1997, उन्नीस सौ सत्तानवे में शुरुआत हुई। एनुअली दिया जाता है ये अवार्ड, किसी व्यक्ति को दे सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशन को दे सकते हैं, दोनों में किसी को भी दिया जा सकता है। तो जर्नलिज्म के क्षेत्र में गुलिर्मो कानो कौन थे? कोलंबिया के जर्नलिस्ट थे जिनको मार दिया गया था, इसलिए उनके नाम पर शुरू किया गया। Next point, Booker Prize. Booker Prize literature के क्षेत्र में, लिटरेचर के क्षेत्र में सबसे बड़ा सम्मान में से एक है ये। लिटरेचर के क्षेत्र में सबसे बड़े सम्मान में से एक। इसी का नाम पहले मैन बुकर प्राइज था, फिर पहले नाम बुकर प्राइज फॉर फिक्शन भी हुआ करता था। 1969 में जब ये शुरू हुआ था अवार्ड, तब इसका नाम था बुकर प्राइज फॉर फिक्शन। जब स्टार्ट हुआ था तब नाम था बुकर प्राइज फॉर फिक्शन। बाद में इसका नाम मैन बुकर प्राइज हो गया। फिर उसके बाद चेंज करके 2019 में फिर चेंज करके इसका नाम सिंपली बुकर प्राइज कर दिया। तो लिटरेचर का अवार्ड है बेस्ट नॉवल अंग्रेजी भाषा में पब्लिश हुआ हो यूके या आयरलैंड में, अंग्रेजी भाषा में कोई नॉवल पब्लिश हुआ हो उसके लिए दिया जाता है।
तो Booker Prize, Booker Prize for fiction and the Man Booker Prize, तो नाम इसका बदला, अभी नाम इस समय बुकर प्राइज़ के नाम से है। तो अंग्रेजी भाषा में कोई नॉवल पब्लिश हुआ हो यूके या आयरलैंड में, उसके लिए दिया जाता है। 2021 में मिला था डैमन गलगूट को, किस किताब के लिए? द प्रॉमिस बुक का नाम था। 2021 में डैमन गलगूट, किताब का नाम द प्रॉमिस। 2022 में किसको दिया गया? 2022 में शेहान करुणा तिलक, श्रीलंका के ऑथर हैं, इनको मिला। शेहान करुणा तिलक 2022 में शेहान करुणा तिलक, किताब का नाम है the seven moons of Maali Almeida. 2022 Shehan Karunatilaka Sri Lanka के ऑथर हैं, इनको किताब the seven moons of Maali Almeida इसके लिए दिया गया। शेहान करुणा तिलक श्रीलंका के ऑथर हैं, the seven moons of Maali Almeida 2022 का इनको मिला है। सुनो, मेम्ब्रेन चेंज करने का डिटेल्स देखना कितना है। नेक्स्ट पॉइंट, इंडियन ऑथर जिनको बुकर प्राइज मिला हुआ है पहले, इंडियन ऑथर में पहले बुकर प्राइज मिला हुआ है अरुंधति रॉय को, किताब का नाम था the God of small things. Kiran Desai inheritance of loss, Aravind Adiga the white tiger. Indian author को भी बुकर प्राइज मिला हुआ है, अरुंधति रॉय को, किरण देसाई को, अरविंद अडिगा को। इसके बाद एक अवार्ड है इंटरनेशनल बुकर। इंटरनेशनल बुकर, कोई किताब इंग्लिश में ट्रांसलेट होकर यूके या आयरलैंड में पब्लिश हुई हो, कोई किताब इंग्लिश में ट्रांसलेट होकर यूके या आयरलैंड में पब्लिश हुई हो पिछले 10 साल में, तो उसके लिए दिया जाता है इंटरनेशनल बुकर। एक ही संस्था है जो बुकर प्राइज़ और इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ देती है। हालांकि बुकर प्राइज़ जो है मेन प्राइज़ बुकर है, उसके बाद शुरू हुआ था इंटरनेशनल बुकर। है दोनों ही लिटरेचर के award. Booker Prize originally English में नॉवल लिखा गया हो यूके या आयरलैंड में पब्लिश हुआ हो उसके लिए दिया जाता है। इंटरनेशनल बुकर किसी और भाषा की किताब इंग्लिश में ट्रांसलेट होकर पब्लिश हुई हो तो भी दिया जाता है। Booker prize originally English novel हो, इंटरनेशनल बुकर कोई किताब किसी और भाषा की हो इंग्लिश में ट्रांसलेट करके यूके या आयरलैंड में पब्लिश की गई हो उसके लिए इंटरनेशनल बुकर, ये बाद में शुरू हुआ था। एक ही संस्था है ब्रिटेन की मैन इंटरनेशनल, वही देते हैं दोनों अवार्ड। मैन ग्रुप एक संस्था है, वही दोनों अवार्ड देते हैं, बुकर भी और इंटरनेशनल बुकर भी। दोनों में ज़्यादा पॉपुलर बुकर प्राइज, उससे पहले देखा था हमने। ये लिखी है पूरी कहानी। तो international Booker prize international literature award है, यूके के द्वारा दिया जाता है। मैन ग्रुप एक संस्था है, वो देते हैं अवार्ड। अब एक किताब 2022 में जिसको दिया गया, इंडियन ऑथर गीतांजलि श्री, इन्होंने एक किताब लिखी थी रेत समाधि। गीतांजलि श्री ने एक किताब लिखी रेत समाधि, उसको इंग्लिश ट्रांसलेशन किया टॉम्ब ऑफ सैंड नाम से। रेत समाधि किताब लिखी थी, उसका अंग्रेजी अनुवाद किताब लिखी टॉम्ब ऑफ सैंड। किसने किया इंग्लिश ट्रांसलेशन? डेजी रॉकवेल ने। गीतांजलि श्री के द्वारा लिखी गई थी रेत समाधि, जिसका अंग्रेजी अनुवाद टॉम्ब ऑफ सैंड के नाम से डेजी रॉकवेल ने किया। इस किताब को मिला। एक है गांधी पीस प्राइज। इंदिरा गांधी के रास्ते पर चलकर कोई कुछ अच्छा काम कर रहा हो, इंटरनेशनल पीस वगैरह के लिए कुछ कर रहा हो, उसके लिए दिया जाता है। तो the international Gandhi peace prize Mahatma Gandhi के नाम पे भारत सरकार इस अवार्ड को देती है। 95 में, उन्नीस सौ पचानवे में इस अवार्ड की शुरुआत हुई थी गांधी जी के 125वें बर्थ एनिवर्सरी पर। 1995 में गांधी जी के 125वें बर्थ एनिवर्सरी पे इसकी शुरुआत हुई। ये किसी इंडिविजुअल को भी दे सकते हैं, किसी इंस्टीट्यूशन को भी दे सकते हैं। किसी इंडिविजुअल या किसी इंस्टीट्यूशन को दिया जा सकता है जो सोशल, इकोनॉमिक या पॉलिटिकल कुछ समाज में बदलाव ला रहा हो, नॉन वायलेंट या गांधी जी के और रास्तों पर चलते हुए, गांधी जी के तरीकों से चलते हुए समाज में किसी प्रकार का सुधार कर रहा हो, सामाजिक, आर्थिक या राजनीतिक। इसमें एक करोड़ रुपए, शील्ड और लेटर ये मिलता है। तो किसी भी देश का नागरिक हो, कोई भी संस्था हो जो गांधीयन मेथड को फॉलो करके समाज में कोई बदलाव ला रहा हो, ट्रांसफॉर्मेशन ला रहा हो, उसको ये अवार्ड दिया जाता है। तो व्यक्ति भी हो सकता है, कोई संस्था भी हो सकती है।
2020 में शेख मुजीबुर रहमान को मिला था, जो बांग्लादेश के प्रधानमंत्री भी रहे हैं, राष्ट्रपति भी रहे हैं। शेख मुजीबुर रहमान 2020 में इनको दिया गया, जो बांग्लादेश के पीएम भी रहे, प्रेसिडेंट भी रहे। इनसे पहले ओमान के कबूस बिन सईद अल सईद इनको मिला था। इसके बाद है Indira Gandhi peace prize. Indira Gandhi peace prize 1986 में शुरू हुआ है, मतलब गांधी पीस प्राइज से भी पहले का है इंदिरा गांधी पीस प्राइज। इसको और भी कई नाम से जाना जाता है, इंदिरा गांधी पीस प्राइज या सिंपली इंदिरा गांधी प्राइज या Indira Gandhi prize for peace disarmament and development. Indira Gandhi prize या इंदिरा गांधी पीस प्राइज या Indira Gandhi prize for peace disarmament and development, ये हर साल दिया जाता है इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट के द्वारा। किसी व्यक्ति को दे सकते हैं, किसी संस्था को भी दे सकते हैं, किसी पर्सन को भी दे सकते हैं, किसी संस्था को भी दे सकते हैं। तो इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट है वो देते हैं ये अवार्ड। 2021 में प्रथम नाम का एनजीओ जो शिक्षा के क्षेत्र में काम कर रहे हैं, नए नए इनोवेटिव कंसेप्ट ला रहे हैं जिससे एजुकेशन क्वालिटी इंप्रूव हो सके, प्रथम नाम का एनजीओ जो शिक्षा के क्षेत्र में सुधार कर रहे हैं। तो 2021 में प्रथम एनजीओ, ये एक संस्था एनजीओ है जो इनोवेटिव लर्निंग, ये कई सारे तरीके निकाल रहे हैं शिक्षा की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए। फिर एक अवार्ड है ज्ञानपीठ अवार्ड। इंडिया में लिटरेचर के चार बड़े सम्मान हैं, एक है ज्ञानपीठ, एक है सरस्वती सम्मान, एक है व्यास सम्मान और एक है साहित्य अकादमी। इंडिया में ज्ञानपीठ अवार्ड, सरस्वती सम्मान, व्यास सम्मान और एक अवार्ड है साहित्य अकादमी का अवार्ड। ये लिटरेचर के बड़े सम्मान हैं। ज्ञानपीठ सबसे बड़े सम्मान में से एक है। ज्ञानपीठ ट्रस्ट है वो देते हैं अवार्ड। भारत में ज्ञानपीठ ट्रस्ट जो संस्था है वो ये अवार्ड देते हैं, ज्ञानपीठ अवार्ड हर साल। आठवां शेड्यूल संविधान में जो एट्थ शेड्यूल है, टोटल बारह शेड्यूल हैं, आठवें शेड्यूल में दी हैं भाषाएं। आठवें शेड्यूल में आप देखोगे बाईस भाषाएं लिखी हैं। तो इन बाईस भाषाओं में से किसी में भी लिटरेचर में अच्छा काम किया गया हो उसके लिए दे सकते हैं ज्ञानपीठ अवार्ड। तो Jnanpith award highest literary award Indian Jnanpith trust के द्वारा दिया जाता है। कोई भी भारत का नागरिक जिसने एट शेड्यूल में दी गई बाईस भाषाओं में से किसी भी भाषा में कोई अच्छी किताब लिखी हो उसको दिया जाता है। इसमें ग्यारह लाख रुपए, लेटर, एक ये ब्रॉन्ज स्टैचू दिया जाएगा। 1965 में इसकी शुरुआत हुई थी। लास्ट जो मिला है दामोदर मोजो को कोंकणी भाषा की बुक के लिए। लास्ट दामोदर मोजो को कोंकणी भाषा में जो किताब लिखी उसके लिए मिला है।
एक है व्यास सम्मान। व्यास सम्मान केवल हिंदी भाषा के लिए, और व्यास सम्मान देता है के के बिरला फाउंडेशन। जो ये दो सम्मान हैं, व्यास सम्मान और सरस्वती सम्मान, दोनों एक ही संस्था देती है, के के बिरला फाउंडेशन। व्यास सम्मान और सरस्वती सम्मान दोनों एक ही संस्था के हैं, के के बिरला फाउंडेशन के, जिसमें से व्यास सम्मान केवल हिंदी भाषा के लिए है। सरस्वती सम्मान शेड्यूल आठ में बाईस भाषाओं में से किसी में लिटरेचर लिखा गया हो, कविता वगैरह लिखी गई हो, तो व्यास सम्मान लिटरेचर का अवार्ड है। 91 में इसकी शुरुआत हुई थी, के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है, चार लाख रुपए इसमें मिलते हैं। और ये 2021 में असगर वजाहत महाबली नाम से किताब लिखी थी, उसके लिए मिला। ये केवल हिंदी भाषा के लिए है, ओनली हिंदी लैंग्वेज। के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा हिंदी भाषा में लिटरेचर के लिए दिया जाता है हर साल। 2021 में असगर वजाहत, किताब का नाम महाबली। एक अवार्ड है सरस्वती सम्मान। सरस्वती सम्मान ये भी के के बिरला फाउंडेशन देते हैं। के के बिरला फाउंडेशन शेड्यूल आठ में जो बाईस भाषाएं हैं उनमें से किसी में भी लिटरेचर लिखा गया हो। लेटेस्ट रामदरश मिश्रा, लेटेस्ट दिया गया है रामदरश मिश्रा, किताब का नाम ये है, मैं तो यहाँ हूँ, हिंदी भाषा में लिखी गई। तो बाईस भाषाओं में से किसी में भी लिटरेचर लिखा गया आठवें शेड्यूल की, तो रामदरश मिश्रा 2021 के लिए, किताब का नाम ये, लैंग्वेज हिंदी। खेल रत्न अवार्ड, इस अवार्ड को पहले आप राजीव गांधी खेल रत्न के नाम से जानते थे। खेल रत्न सम्मान को पहले राजीव गांधी खेल रत्न के नाम से जानते थे, बाद में इसका नाम मेजर ध्यानचंद खेल रत्न हो गया। बाद में इसका नाम मेजर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न या सिंपली खेल रत्न। बाद में इसका नाम बदल के मेजर ध्यानचंद खेल रत्न या सिंपली खेल रत्न। पहले नाम ये हुआ करता था राजीव गांधी खेल रत्न, बाद में बदल के मेजर ध्यानचंद खेल रत्न या सिंपली खेल रत्न। अवार्ड देता कौन है? Sports ministry, ministry of youth sports, ministry of youth affairs and sports के द्वारा दिया जाता है। 91-92 से इस अवार्ड की शुरुआत हुई। 91-92 से इस अवार्ड की शुरुआत हुई है। सबसे पहले विश्वनाथन आनंद को मिला था। सबसे पहले यह अवार्ड दिया गया था विश्वनाथन आनंद को उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में। 2020 में कई लोगों को मिला, 2021 में भी कई लोगों को एक साथ मिला है। 2021 का डाटा अगर देखें तो कई लोगों को एक साथ दिया गया।
2020 में और 21 में, ये 21 का डाटा है। नीरज चोपड़ा, रवि कुमार दहिया, लवलीना बोरगोहेन, पी आर श्रीजेश, अवनी लेखारा, इतने लोगों को मिला है 21 में। 2022 के लिए भी दे दिया गया। स्पोर्ट्स के लिए सबसे बड़ा सम्मान है भारत का ये, स्पोर्ट्स के क्षेत्र में इंडिया का सबसे बड़ा सम्मान है। 2022 का भी मिल गया है ये शरद कमल अचंता, ये अपडेट करना है इसमें। 2022 के लिए खेल रत्न अवार्ड शरद कमल अचंता किस खेल से संबंधित हैं? टेबल टेनिस। 2022 के लिए शरद कमल अचंता किस खेल से संबंधित हैं? टेबल टेनिस से इनको दिया गया। गुजरात का मोधेरा इंडिया का पहला पूरी तरह से सोलर पावर पर शिफ्ट हो गया विलेज, पूरी तरह से सोलर पावर पर आ चुका है गुजरात का मोधेरा। गुजरात का मोधेरा भारत का पहला fully solar village. The solarization of the Modhera Sun Temple and town happened through partnership between the central and state government. तो इसको सोलर पावर पर पूरी तरह शिफ्ट कर दिया गया है। अब मान लो जब सोलर पावर नहीं अवेलेबल है तो इसके नज़दीक में ही battery energy storage system set किया गया है, इसके द्वारा सप्लाई मिलेगी। अब कह सकते हो सर मान लो कई दिन क्लाउडी एरिया है, बारिश हो रही है, सनलाइट अवेलेबल नहीं है, तो बैटरी एनर्जी स्टोरेज, जो बैटरी में जो स्टोर्ड एनर्जी रहेगी उसके द्वारा सप्लाई इसको किया जाएगा। Narendra Modi stadium cricket stadium में दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम है ये। क्रिकेट स्टेडियम में दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम। और अगर हर तरह के स्टेडियम कंपेयर कर लिए जाएं तो नॉर्थ कोरिया में एक स्टेडियम है रुनग्रादो के नाम से, रुनग्रादो के नाम से, उसके बाद है सेकंड नंबर पे। तो the world biggest cricket stadium Narendra Modi stadium Motera area Ahmedabad में, इसको अभी रिनोवेट किया गया, इसकी क्षमता बढ़ाई गई है। पहले इसका नाम सरदार पटेल स्टेडियम था, अभी इसकी क्षमता 1,32,000 लोग इसमें बैठ सकते हैं। और ये दुनिया में अगर क्रिकेट स्टेडियम तो सबसे बड़ा है, अगर सारे स्टेडियम कंपेयर करें तो नॉर्थ कोरिया के रुनग्रादो के बाद दूसरे नंबर पे आता है।
World most powerful passport, सबसे पावरफुल पासपोर्ट का क्या मतलब है? दुनिया में सबसे ज़्यादा देशों में जिसकी एक्सेप्टेबिलिटी हो, दुनिया के सबसे ज़्यादा देशों में जिसकी एक्सेप्टेबिलिटी हो, तो मोस्ट पावरफुल का मतलब तो यही हुआ। तो लंदन बेस्ड एक फर्म है हैनली एंड पार्टनर्स के नाम से, ये डाटा रिलीज करते हैं। लंदन बेस्ड एक संस्था है हैनली एंड पार्टनर, वो रिलीज करते हैं हैनली पासपोर्ट इंडेक्स। तो 2022 की जो लिस्ट आई उसमें जापान टॉप पर, Japan tops the list of being the most powerful passport in the world. Singapore and South Korea second पर रहे jointly, Singapore South Korea jointly second number पे। इंडिया की रैंक इसमें क्या रही? 90 रैंक पर हम पहले थे, अभी हम 83 पर हैं। पासपोर्ट पावर के मामले में 90 पर थे, 90 पर थे, अभी हम लोग 83 पर हैं। अफगानिस्तान 111, इराक 110। 90 से इंडिया 83 पर आ गया है, अफगानिस्तान 111, इराक 110। प्रचंड नाम से इंडिया ने बनाया है लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर, हल्का लड़ाकू विमान। हेलीकॉप्टर के लिए हम वर्ड यूज कर रहे हैं एल सी एच। जैसे तेजस है, तेजस क्या है? एल सी ए। तेजस है फाइटर प्लेन, एल सी एच का मतलब हेलीकॉप्टर। एल सी एच है लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस, और एल सी एच का मतलब होता है लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर। तो एयरक्राफ्ट तेजस इसका एग्जाम्पल है, एल सी ए तेजस। और एल सी एच इंडिया ने बनाया प्रचंड। एल सी एच और भी है इंडिया के पास, एल सी एच इसके अलावा और भी है, लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर और भी हैं। तो इंडिया ने अभी खुद से बनाया लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर एच ए एल ने, प्रचंड नाम से। तो क्वेश्चन यही है कि प्रचंड क्या चीज़ है? प्रचंड है ज़्यादा ऊंचाई पर जो बैटल फील्ड है, ज़्यादा ऊंचाई पर जो बैटल फील्ड है जैसे कि सियाचिन एरिया, तो वहाँ पर आपको ये युद्ध में मदद करेगा light combat helicopter Prachand, H A L के द्वारा बनाया गया, मतलब इंडिजिनस मतलब इंडिया ने खुद से बनाया, developed by H A L, Hindustan Aeronautics Limited. Double engine वाला हेलीकॉप्टर है, ज़्यादा ऊंचाई पर काम करेगा। इसमें air to air missile, guns, rocket system ये सब कुछ लगा रखे हैं। हाई एल्टीट्यूड क्षेत्र में ये इंडिया के लिए फ़ायदेमंद है। बनाया किसने? एच ए एल ने, इंडिया का खुद से बनाया गया light combat helicopter. India and Maldives, India ने मालदीव को हाल ही में दिया है कोस्टल रडार सिस्टम। हाल ही में इंडिया ने मालदीव को दिया है कोस्टल रडार सिस्टम।
तो India recently handed over a coastal radar system to the Maldives that will play a key role in enhancing क्षेत्रीय सुरक्षा को बढ़ाने के लिए जरूरी है। तो 2.6 बिलियन डॉलर की सहायता इंडिया ने मालदीव को दी है, उसमें ये भी दिया गया है। 2.6 बिलियन डॉलर की सहायता इंडिया की तरफ से मालदीव को दी गई है, जिसमें कोस्टल रडार सिस्टम भी दिया गया है। पिनाका डील, डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया पिनाका, जो कि multi barrel rocket launcher system है। Pinaka multi barrel rocket launcher system है, आर्मेनिया को बेच रहा है इंडिया। आर्मेनिया के साथ हाल ही में डील साइन हुई है। आर्मेनिया के साथ हाल ही में डील साइन हुई जिसमें India Pinaka multi barrel rocket launcher बेच रहा है आर्मेनिया को। किसके द्वारा बनाया गया? डीआरडीओ के द्वारा। आर्मेनिया का भी विवाद चल रहा था किसके साथ? अजरबैजान के साथ। कुछ समय से दोनों देशों के बीच युद्ध चल रहा था। आर्मेनिया अजरबैजान के बीच एक क्षेत्र है नगरनो करबक का एरिया, उसको लेकर आर्मेनिया अजरबैजान में जो हाल फिलहाल में कन्फ्लिक्ट चला है नगरनो करबक एरिया के लिए, अजरबैजान की तरफ तुर्की पाकिस्तान ये सपोर्ट करते हैं उसको, अजरबैजान को। ब्रह्मोस की भी डील हुई है। ब्रह्मोस की डील इंडिया की फिलीपींस के साथ। ब्रह्मोस क्या है? कहीं से भी कहीं पे भी लॉन्च कर सकते हैं, सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल, दुनिया की सबसे घातक मिसाइलों में से एक ब्रह्मोस। इसको बनाया था इंडिया रशिया ने मिलकर। ब्रह्मपुत्रा और मॉस्कोवा रिवर के नाम पे इसका नाम ब्रह्मोस है। दोनों नदियों, दोनों देशों की रिवर के नाम पर इसका नाम ब्रह्मोस, इंडिया की ब्रह्मपुत्रा, रशिया की मॉस्कोवा। तो ब्रह्मोस की डील इंडिया ने फिलीपींस के साथ की है। फिलीपींस को इंडिया बेचेगा ब्रह्मोस मिसाइल। इसके बाद इंडोनेशिया के साथ भी बातचीत हुई है, वियतनाम भी इंटरेस्टेड है। तो इंडिया जो डिफेंस का बहुत बड़ा इंपोर्टर कंट्री रहा है, अब धीरे धीरे हम लोग एक्सपोर्ट की तरफ शिफ्ट कर रहे हैं। इंडिया जो एक बहुत बड़ा इंपोर्टर कंट्री रहा है वेपन्स में, अब धीरे धीरे हम एक्सपोर्ट की तरफ बढ़ रहे हैं। तो मतलब ये भी हमारा एक मार्केट की तरह डेवलप हो रहा है कि हम वेपन बेचेंगे और देशों को। नॉर्ड स्ट्रीम लीक, रशिया से यूरोप के लिए जो नेचुरल गैस पाइपलाइन थी अभी ये डैमेज हो गई थी। दो पार्ट हैं इसके, पाइपलाइन वन, पाइपलाइन टू। तो नॉर्ड स्ट्रीम लीक अभी हाल ही में हुआ था। नेचुरल गैस पाइपलाइन जो जा रही है ओशियन के नीचे से, ओशियन के नीचे से ये पाइपलाइन जा रही है, इसमें प्रेशर ड्रॉप कर गया, प्रेशर ड्रॉप कर गया तो सप्लाई पहुंचेगी नहीं। नेचुरल गैस पाइपलाइन इसमें प्रेशर एकदम से ड्रॉप कर गया, इसका मतलब कहीं पर लीकेज हो गई, तो जहाँ तक गैस जितनी पहुंचनी है पहुंचेगी नहीं। तो सितंबर 26 2022 को सीवियर ड्रॉप देखा गया नॉर्ड स्ट्रीम वन और नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन में।
इसमें कुछ डैमेज किया गया है इसको नुकसान की वजह से, जिससे लीकेज हो रही थी। तो Nord Stream gas pipeline Russia को यूरोप से जोड़ रही है। अब यूरोप में विंटर जो है बहुत सीवियर विंटर पड़ता है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो जाता है, तो नेचुरल गैस उनको चाहिए होती है, जैसे घरों को हीटअप करना है उसके लिए भी चाहिए। तो रशिया से जर्मनी तक जो ये पाइपलाइन जा रही थी N S one, N S one जो पाइपलाइन थी, उसके अलावा एक पाइपलाइन एन एस टू है, दोनों में प्रेशर ड्रॉप पाया गया। उसका एक रीज़न वो लोग देख रहे थे कि जो रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है, कहीं उस वॉर के चलते डैमेज ना किया गया हो, उस वॉर के चलते डैमेज ना किया गया हो। तो उसके दो पार्ट है, जैसे नॉर्ड ये पाइपलाइन वन है, पाइपलाइन वन की दो branch A B, pipeline two है उसकी भी दो ब्रांच ए बी, टोटल चार हो गए। नॉर्ड स्ट्रीम वन पाइपलाइन वन जो है उसके ए और बी दो पार्ट हैं, एन एस टू जो पाइपलाइन है नॉर्ड स्ट्रीम टू उसके भी दो पार्ट ए बी। कौन कहाँ से कहाँ तक कनेक्ट कर रही है, कब बनाई गई है, कितने किलोमीटर लेंथ है, सब लिखा हुआ है। एन एस वन जो है उसकी लंबाई बारह सौ चौबीस किलोमीटर, एन एस टू बारह सौ किलोमीटर। दोनों ही पाइपलाइन रशिया से जर्मनी को कनेक्ट कर रही हैं। एन एस वन जो है रशिया के वीबोर्ग से, रशिया के वीबोर्ग से लुबमिन जर्मनी यहाँ तक जाती है। और नॉर्ड स्ट्रीम टू जो पाइपलाइन है रशिया का एक एरिया उस लुगा यहाँ से ग्रे ग्रिफ्सवेल्ड जर्मनी यहाँ तक कनेक्ट कर रही है। तो पॉइंट बस यही है, नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन इसके दो पार्ट है, one two, Nord Stream one, Nord Stream two, उसमें भी ए और बी, ए और बी, मतलब चार लाइन हो गई। तो रशिया से जर्मनी तक कनेक्ट करती है, जिसमें लीकेज पाया गया अभी हाल ही में। कितनी लेंथ है? एन एस वन बारह सौ चौबीस किलोमीटर, एन एस टू बारह सौ किलोमीटर के अराउंड। अकेडमी अवार्ड मतलब ऑस्कर, अकेडमी अवार्ड मतलब ऑस्कर अवार्ड दो हज़ार इक्कीस वाले लॉस एंजलिस अमेरिका में दिए गए। ये तीन चार कैटेगरी इंपॉर्टेंट होती है। बेस्ट पिक्चर थी Nomadland, best actor Anthony Hopkins the Father movie के लिए, best actress Frances McDormand Nomadland, best director Chloe Zhao. और दो हज़ार बाईस का जो अवार्ड दिया गया है बेस्ट पिक्चर कोडा। अब इस समय जो इंपॉर्टेंट है वो बाईस वाला इंपॉर्टेंट है। Best picture CODA, actor Will Smith King Richard movie के लिए। Best picture CODA, actor Will Smith King Richard movie, actress Jessica Chastain, movie का नाम है the eye of Tammy Faye. और best director Jane Campion, movie the power of the dog. National film award दो हज़ार बीस के लिए दे दिए गए हैं। तो ऑस्कर में यही ध्यान रखना है, मूवी, एक्टर, एक्ट्रेस, डायरेक्टर। दो हज़ार बाईस वाला डाटा याद रखें, बहुत है।
अवार्ड वगैरह में दो साल का डाटा याद रखना पड़ता है कि मान लो पिछले साल का पूछ बैठे, लेटेस्ट और पिछले साल का दो साल का डाटा इंपॉर्टेंट होता है। नेशनल फिल्म अवार्ड 2022, 68 नेशनल फिल्म अवार्ड किसको मिले? Best feature film Soorarai Pottru Tamil भाषा, सूराराई पोत्रू तमिल भाषा। Best actor Ajay Devgan and Suriya. Best feature film Soorarai Pottru, best actor Ajay Devgan Suriya. Best actress Aparna Balamurali, best director Sachidanand K R और best Hindi film Tulsidas junior, Tulsidas junior. पिछले साल का जो नेशनल फिल्म अवार्ड था best feature film Marakkar, lion of the Arabian sea Malayalam भाषा के लिए। पिछले साल का Marakkar lion of the Arabian sea Malayalam भाषा। Best actor Manoj Bajpayee, Bhonsle movie और धनुष, ये है 21 वाले अवार्ड। एक अवार्ड है दादा साहब फाल्के, सिनेमा के क्षेत्र में सबसे बड़ा सम्मान है ये, सिनेमा के क्षेत्र में सबसे बड़ा सम्मान दादा साहब फाल्के। तो दादा साहब फाल्के इंडिया का सबसे बड़ा सम्मान सिनेमा के क्षेत्र में, ये हर साल दिया जाता है मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग। इसमें स्वर्ण कमल, एक मेडल, शॉल, 10 लाख रुपए, ये सब मिलता है। एक्चुअल में धुंधीराज गोविंद फाल्के, धुंधीराज गोविंद फाल्के जिन्होंने सबसे पहली मूवी बनाई इंडिया में राजा हरिश्चंद्र, धुंधीराज गोविंद फाल्के सबसे पहली मूवी इन्होंने बनाई राजा हरिश्चंद्र, ये पहली मूवी थी, उसके डायरेक्टर थे ये, उनके नाम पर इसको शुरू किया गया, इसलिए दादा साहब फाल्के को फादर ऑफ इंडियन सिनेमा भी कहते हैं। तो धुंधीराज गोविंद फाल्के, जिनको दादा साहब फाल्के के नाम से जानते हैं, father of Indian cinema, Raja Harishchandra movie बनाई। तो सबसे पहला अवार्ड 1969 में मिला था देविका रानी को। 1969 में सबसे पहला ये अवार्ड देविका रानी को मिला था। रजनीकांत को 19 में, अमिताभ बच्चन को 18 में। लेटेस्ट जो मिला है आशा पारेख को, लेटेस्ट अभी जो दिया गया है आशा पारेख, लेटेस्ट दादा साहब फाल्के दिया गया है आशा पारेख। एड अपडेट कर लो ये।
तो धुंधीराज गोविंद फाल्के, इन्हीं का नाम दादा साहब फाल्के बोलते हैं, father of Indian cinema. Raja Harishchandra पहली मूवी बनाई, पहली टॉकी मूवी। राजा हरिश्चंद्र जो थी वो साइलेंट मूवी थी, उस समय तक ऑडियो नहीं था। तो आलम आरा जो बनी है बाद में अर्देशीर ईरानी की, अर्देशीर ईरानी के द्वारा बनाई गई, 1930 के बाद बनी है आलम आरा, वो पहली टॉकी मूवी है। आलम आरा भारत की पहली टॉकी मूवी 1934 के आसपास, तो 1930 के बाद बनी है आलम आरा पहली टॉकी मूवी। अर्देशीर ईरानी उसके डायरेक्टर थे। वो टॉकी मूवी मतलब ऑडियो था उस समय। पर राजा हरिश्चंद्र जब बनी है 1913 में, ये साइलेंट मूवी थी। और आ, सबसे पहला ये मिला था देविका रानी को, 19 में रजनीकांत को और 20 के लिए आशा पारेख को। इनको मिला है 2020 के लिए। दिया बाद में गया है, पर किस ईयर के लिए दिया गया है 2020 में मिला इनको भी पिछले साल हाल ही में दिया गया है, पर किस ईयर के लिए दिया गया है 2020 के लिए। मतलब जिस साल के लिए दिया जा रहा है जरूरी नहीं कि उसी साल में दिया जाए, 20 के लिए 21 में दे सकते हैं, 22 में भी दे सकते हैं। साहित्य अकादमी, साहित्य अकादमी दिल्ली में जो इंस्टीट्यूट है साहित्य अकादमी नाम से, ये लिटरेरी अवार्ड देते हैं। 22 भाषाएं तो 8 शेड्यूल की, उसके अलावा राजस्थानी और इंग्लिश, इन 24 भाषाओं में कुछ काम किया गया हो। 22 भाषाएं तो 8 शेड्यूल वाली, उसके अलावा राजस्थानी और इंग्लिश 24 भाषाएं, उनमें कुछ अच्छा वर्क किया गया लिटरेचर का, तो साहित्य अकादमी संस्था है नई दिल्ली में, ये देते हैं अवार्ड। अब बहुत सारे अवार्ड ही होते हैं, पूरे नाम याद कर पाना आसान नहीं है, तो बस मेन ये याद रखें, साहित्य अकादमी संस्था दिल्ली में ये देते हैं साहित्य अकादमी सम्मान। 24 भाषाओं में से लिटरेचर लिखा गया हो उसमें दिया जाता है, पर कई सा, कई सारे लोगों को एक साथ मिलता है, पूरी लिस्ट याद कर पाना आसान नहीं है। 1954 में इस अवार्ड की शुरुआत हुई थी, शुरुआत इसकी हुई थी उन्नीस सौ चौवन में। इसके बाद आता है भारत रत्ना। भारत रत्ना पीपल लीफ के शेप है, पीपल लीफ के शेप में ये मेडल दिया जाता है, जिसमें एक तरफ सूर्य की इमेज है और भारत रत्ना लिखा है। भारत रत्ना जो सम्मान है पीपल लीफ की शेप का मेडल, जिसमें एक तरफ सन की इमेज, सूर्य की इमेज, भारत रत्ना लिखा है, दूसरी तरफ हमारा नेशनल एम्बलम बना हुआ है। सर्वोच्च नागरिक सम्मान, किसी नागरिक को सबसे बड़ा सम्मान जो भारत में मिल सकता है वो भारत रत्ना। 1954 में इसकी शुरुआत हुई है। तो हाईएस्ट सिविलियन ऑनर, सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है भारत रत्ना। 1954 में इसकी शुरुआत हुई। ये भारतीय नागरिक को भी दे सकते हैं, किसी बाहरी नागरिक को भी दे सकते हैं। दो नॉन सिटीजन रहे हैं जिनको दिया गया अभी तक। तो किसी क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए नागरिक को ही मिलेगा, ये संस्था के लिए नहीं है। नागरिक यहाँ का हो तो भी, बाहर का हो तो भी, पर ये ऑर्गेनाइजेशन के लिए अवार्ड नहीं है, नागरिक सम्मान है।
तो Bharat Ratna the highest civilian award of the country 1954 में शुरू किया गया। एक बार में मैक्सिमम एक बार में लिखा है कि मैक्सिमम तीन लोगों को दे सकते हैं, पर उन्नीस सौ निन्यानवे में चार लोगों को दिया गया था। तो किसी भी क्षेत्र में कोई बड़ा काम, जैसे मान लो ये लिखा है ना highest order in any field of human endeavour, किसी क्षेत्र में कोई बहुत बड़ा काम किया गया हो। जैसे पहले क्या था, पहले लिमिटेड कैटेगरी लिखी थी कि art, social service, science, literature, इनमें से किसी ने बड़ा काम किया हो। सचिन तेंदुलकर को जब दिया गया तो स्पोर्ट्स से थे वो, तो फिर यहाँ पर चेंज करके लिखा गया किसी भी क्षेत्र का कोई बड़ा काम किया गया हो। पहले यहाँ पे केवल art, social service, science, literature ये लिखा था, बाद में highest order in any field of human endeavour लिख दिया गया। ठीक है, तो Bharat Ratna the highest civilian award of the country 1954 में शुरुआत हुई। यहाँ का नागरिक हो या बाहर का नागरिक हो उसको दे सकते हैं। एक बार में तीन लोगों को, पर 99 में चार लोगों को दिया गया था। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपति थे, उस समय इसकी शुरुआत हुई थी। तो भारत रत्न नॉन सिटीजन को भी दिया जा सकता है। मदर टेरेसा को तो नागरिकता भारत में दी गई है, पर नॉन सिटीजन में खान अब्दुल गफ्फार खान, एक तो इनको मिला था और एक नेल्सन मंडेला को मिला था। Non citizen Khan Abdul Ghaffar Khan British India में थे, पर जब पार्टीशन हुआ तो पाकिस्तान चले गए। और साउथ अफ्रीका के नेल्सन मंडेला, जिन्होंने रंगभेद के खिलाफ एक लंबा संघर्ष किया। तो दो नॉन नॉन सिटीजन हैं जिनको दिया गया, खान अब्दुल गफ्फार खान, नेल्सन मंडेला। सबसे यंगेस्ट पर्सन भारत रत्न पाने वाले सचिन तेंदुलकर, और पहले स्पोर्ट्स पर्सन भी यही हैं। तीन लोगों को मिलता है भारत रत्न, पर उन्नीस सौ निन्यानवे में चार लोगों को दिया गया। कौन कौन अवार्डी रहे हैं, यहाँ से क्वेश्चन आता है एग्जाम में। देखो जैसे अभी एस एस सी जेई में भी क्वेश्चन आ गया था बिस्मिल्लाह खान वाला, किस साल उनको भारत रत्न मिला है, पढ़ा के भेजा वो क्वेश्चन है। लास्ट जो मिला है तीन लोगों को, प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका, नानाजी देशमुख। प्रणब मुखर्जी राष्ट्रपति रहे। अब इस लिस्ट में से कौन पर्सन क्या रहा है ये इंपॉर्टेंट है, कितने प्रधानमंत्रियों को मिला है, कितने राष्ट्रपति को मिला है। तो प्रणब मुखर्जी प्रेसिडेंट रहे, भूपेन हजारिका असम के सिंगर रहे हैं, भूपेन हजारिका असम के सिंगर रहे, नानाजी देशमुख, मदन मोहन मालवीय, अटल बिहारी वाजपेयी पीएम रहे, Sachin Tendulkar, C N R Rao, C N R Rao scientist रहे, Pandit Bhimsen Joshi singer, classical singer रहे, दीनानाथ मंगेशकर, लता मंगेशकर मतलब लता मंगेशकर, लता मंगेशकर वाला ईयर इंपॉर्टेंट है। देखो ये वाला क्वेश्चन आया था, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान बनारस के, उनको मिला है सन 2001 में। तो 2001 में लता मंगेशकर और बिस्मिल्लाह खान।
अमर्त्य सेन 1999, गोपीनाथ बोरदोलोई असम के 99 में, जेपी। तो कितने पीएम हैं, कितने प्रेसिडेंट हैं, इस लिस्ट में से आइडेंटिफाई करना है। जैसे क्वेश्चन आ जाए फर्स्ट वुमेन पीएम इंदिरा गांधी को मिला था, पंडित रविशंकर सितार प्लेयर। तो ये लिस्ट है, एक बार पूरी लिस्ट आपको भारत रत्न देखनी पड़ेगी। क्वेश्चन आ जाता है इसमें किसी का ईयर पूछ लेगा, किनको मिला ये पूछ लेगा। डॉक्टर अबुल कलाम को 97 में, गुलजारी लाल नंदा पीएम रहे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री रहे। मोरारजी देसाई, इनको दो देशों का, इंडिया का और पाकिस्तान का, दोनों देशों का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला हुआ है। मोरारजी देसाई को इंडिया का भी और पाकिस्तान का भी, दोनों देशों के सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिले हैं। पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है निशाने पाकिस्तान, निशाने पाकिस्तान। तो मोरारजी देसाई एकमात्र इंडियन पर्सन, इनको भारत रत्न और निशाने पाकिस्तान दोनों अवार्ड दिए गए। इनके अलावा राजीव गांधी पीएम रहे, मोरारजी देसाई भी पीएम थे, वल्लभ भाई पटेल, बी आर अंबेडकर, नेल्सन मंडेला। ये पूरी लिस्ट है। सबसे पहला इन तीन लोगों को मिला था भारत रत्न, सबसे पहले जो मिला था इन तीन लोगों को। डॉक्टर एस राधाकृष्णन उपराष्ट्रपति थे, सी वी रमन साइंटिस्ट थे, सी राजगोपालाचारी पहले भारतीय गवर्नर जनरल थे। सबसे पहला भारत रत्न तीन लोगों को दिया गया था, Sarvepalli Radhakrishnan, C V Raman and Rajagopalachari. Bharat Ratna के बाद फिर आते हैं पद्मा अवार्ड्स। भारत रत्न के बाद नंबर आता है पद्मा अवार्ड्स का। पद्मा में तीन है, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री।
पद्मा अवार्ड में तीन हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण एंड पद्मश्री। पद्म विभूषण इनमें सबसे ऊपर है, फिर पद्म भूषण, फिर पद्मश्री। पद्म विभूषण ये तो कुछ ही लोगों को दिया जाता है, 2022 में इन लोगों को मिला। पद्म भूषण लगभग आप मान लो 10-15 लोगों को, और पद्मश्री 60-70 लोगों को। तो पद्मश्री की लिस्ट याद नहीं कर पाओगे आप, पद्म विभूषण याद रह जाए बहुत है। पद्म विभूषण इनको मिला है और पद्म भूषण 10 से ऊपर लोगों को वही मिलता है, पद्मश्री 70 से ऊपर, तो याद रखने की जरूरत नहीं है। बस पद्मा अवार्ड में सीक्वेंस क्या है, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, ये सीक्वेंस है। रिपब्लिक डे के मौके पे दिया जाता है पद्मा अवार्ड वगैरह जो है ये रिपब्लिक डे के मौके पे दिए जाते हैं। रिपब्लिक डे में 2020 में चीफ गेस्ट ब्राज़ील के राष्ट्रपति थे जायर बोल्सोनारो। 2020 में ब्राज़ील के जो राष्ट्रपति थे वो चीफ गेस्ट थे, अब तो ये भी चेंज हो चुके हैं। तो 2020, 2020 में जायर बोल्सोनारो ब्राज़ील के राष्ट्रपति ये गणतंत्र दिवस में चीफ गेस्ट थे। दो साल पेंडेमिक, कोई नहीं आया इसमें। 21-22 में सबसे पहला चीफ गेस्ट कौन था? सुकर्णो था, इंडोनेशिया का राष्ट्रपति। ये वाला भी क्वेश्चन देखो लिखवाया हुआ है, एसएससी जेई में आया था ये। 2020 में रिपब्लिक डे चीफ गेस्ट कौन था, ये क्वेश्चन पूछा गया था, जायर बोल्सोनारो। सीधे सीधे लिखा हुआ क्वेश्चन है ये, पीडीएफ तब भी कराई हुई थी। बाफ्टा अवार्ड टेलीविजन अवार्ड है ये, film and TV awards BAFTA, ये यूके का अवार्ड है, British. BAFTA award British award है, फिल्म एंड टीवी अवार्ड। इसमें best film the power of the dog, best director Jane Campion, best actor Will Smith, best actress Joanna Scanlan. किस मूवी किस टीवी सीरियल के लिए मिला है लिखा हुआ है। BAFTA award British Academy of Film and Television Arts, British Academy of Film and Television Arts, इसी को शॉर्ट में बाफ्टा कहते हैं। It is a leading independent global arts charity. The academy attempt to bring the best work in film, game and TV to public attention. The BAFTA Award aim to support the growth of creative talent in the UK and internationally. एक है फिर नारी शक्ति पुरस्कार, ये विमेन के लिए सबसे बड़ा सम्मान भारत में, विमेन के लिए सबसे बड़ा सम्मान नारी शक्ति पुरस्कार, highest civilian honour specifically for women in India. ये अवार्ड कौन देता है? Ministry of women and child development. Ministry of women and child development ये दिया जा सकता है किसी विमेन को या संस्था को जो विमेन एम्पावरमेंट के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। ये award ministry of women and child development के द्वारा दिया जाता है। किसी इंडिविजुअल वुमेन को भी दे सकते हैं, किसी संस्था को भी दे सकते हैं जो वुमेन एम्पावरमेंट के क्षेत्र में काम कर रहे हैं।
1999 में इन अवार्ड की शुरुआत हुई थी, तब इसका नाम स्त्री शक्ति पुरस्कार हुआ करता था। 1999 में इसकी शुरुआत हुई, तब इसका नाम स्त्री शक्ति पुरस्कार था। हाल ही में 29 महिलाओं को दिया गया, कुछ इंपॉर्टेंट नाम इसमें ये लिखे हैं। हाल ही में 29 विमेन को दिया गया, कुछ इंपॉर्टेंट नाम ये हैं: टिफनी बरार, डॉक्टर एला लोध, पद्मा यांगचेन, मधुलिका रामटेक, राधिका मेनन, थारा रंगास्वामी। ये कुछ जो अवार्ड दिए गए हाल फिलहाल में। एक अभी हमने देखा था दादा साहब फाल्के अवार्ड, इनके नाम पर एक फिल्म फेस्टिवल भी शुरू हुआ कुछ समय पहले ही, बहुत पुराना नहीं है। तो दादा साहब फाल्के अवार्ड अलग हो गया और दादा साहब फाल्के के नाम पे इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल भी होता है। तो Dada Saheb Phalke international film festival award 2022, इसमें किसको क्या मिला है ये लिखें। आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन फिल्मों में आशा पारेख को, film of the year Pushpa, best film Shershaah, best director, best international film, best actor actress ये है। तो दादा साहब फाल्के अलग अवार्ड है, दादा साहब फाल्के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल अलग है। ग्रेटा थनबर्ग स्वीडन की रहने वाली हैं, इन्वायरमेंट वगैरह के लिए जो स्पीच देती हैं उसके लिए पॉपुलर हैं। इन्वायरमेंट वगैरह के लिए जो उन्होंने स्पीच वगैरह दी है उसके लिए जाना जाता है। स्वीडन की रहने वाली हैं। तो 20 साल से भी कम उम्र है और अपनी स्पीच के लिए सीधे सीधे एनवायरनमेंट के ऊपर दुनिया को क्रिटिसाइज़ किया इन्होंने, उसके लिए पॉपुलर है। तो इनको नोबेल पीस प्राइज़ वगैरह के लिए भी कई बार नॉमिनेट किया जा चुका है। क्वेश्चन क्या है, ग्रेटा थनबर्ग कौन है? स्वीडन की इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट। कई सारे अवार्ड इनको हाल फिलहाल में मिले, नोबेल पीस के लिए भी लगातार नॉमिनेट हुई है दो तीन बार। पराक्रम दिवस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जो बर्थडे है उसको पराक्रम दिवस घोषित कर दिया गया। तो हाल फिलहाल में कई सारी डेट हैं उनको अनाउंस किया गया, जैसे 26 दिसंबर वीर बाल दिवस, वीर बाल दिवस की गोरी गुरु गोविंद सिंह के बच्चों को जो मार दिया गया था उनकी याद में। तो ये लगातार क्वेश्चन है, कई कई डेट डिक्लेयर की गई हैं। ऐसे ही 23 जनवरी सुभाष चंद्र बोस का बर्थडे पराक्रम दिवस, 26 दिसंबर वीर बाल दिवस गुरु गोविंद सिंह के बच्चों को जो शहादत हुई थी उसके नाम पर। The union government had declared January twenty third as Parakram Diwas, एक सौ पच्चीसवां बर्थ एनिवर्सरी नेताजी सुभाष चंद्र बोस का, उसके उपलक्ष्य में। तो पीएम मोदी ने 21 जनवरी को अनाउंस किया था ये सब। बाकी इनका एक ग्रेनाइट का स्टैचू दिल्ली में बनाया गया, सुभाष चंद्र बोस का ग्रेनाइट का एक स्टैचू बनाया गया, 28 फीट हाइट, 6 फीट ब्रेड्थ, ग्रेनाइट का बना हुआ। हाल ही में इनॉग्रेशन हुआ दिल्ली में इंडिया गेट पे, दिल्ली में इंडिया गेट पे हाल ही में इसका इनॉग्रेशन किया गया।
हाल फिलहाल में मिस वर्ल्ड कैरोलिना बेलेवेस्का पोलैंड की, मिस वर्ल्ड कैरोलिना बेलेवेस्का और Miss Universe Harnaaz Sandhu, Miss Universe Harnaaz Sandhu, Miss World Karolina Bielawska. Balkrishna Doshi, इनको आर्किटेक्चर के क्षेत्र में रॉयल मेडल दिया गया है, ये भी आर्किटेक्चर के लिए एक बड़ा सम्मान है। बालकृष्ण दोषी आर्किटेक्ट है भारत के, इनको रॉयल गोल्ड मेडल 2022, बालकृष्ण दोषी रॉयल गोल्ड मेडल 2022 दुनिया के सबसे बड़े सम्मान में से एक है आर्किटेक्चर के क्षेत्र में, दुनिया के सबसे बड़े सम्मान में से एक आर्किटेक्चर के क्षेत्र में। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी, ये वाली इमेज आपने देखी होगी, हैदराबाद में इनॉग्रेशन किया गया था स्टैचू ऑफ इक्वलिटी। दो तीन क्वेश्चन है, लोकेशन कहाँ पर है, कितनी हाइट है, किसके नाम पर है। तो पीएम मोदी ने इनॉग्रेशन किया स्टैचू ऑफ इक्वलिटी का, विष्णु डिवोटी संत रामानुजाचार्य उनके नाम पर है। विष्णु डिवोटी संत श्री रामानुजाचार्य, इनके नाम पर हैदराबाद में इनॉग्रेशन हुआ है। 216 फीट ऊंची प्रतिमा है। क्वेश्चन यही है, स्टैचू ऑफ इक्वलिटी किसके नाम पर है? श्री रामानुजाचार्य। कहाँ पर? हैदराबाद में। क्या इसकी हाइट है? 216 फीट, 40 एकड़ के क्षेत्र में फैला हुआ एरिया और हैदराबाद में इसका इनॉग्रेशन किया है। रामानुजाचार्य, इनको इलैया पेरुमल के नाम से भी जाना जाता है। 1017 एडी में पैदा हुए, 1017 एडी में पैदा हुए। इनका दूसरा नाम इलैया पेरुमल। इनको जाना जाता है स्पिरिचुअलिज्म जो है, विशिष्ट अद्वैत की थ्योरी, विशिष्ट अद्वैत की थ्योरी, स्पिरिचुअल जो एस्पेक्ट है उसके बारे में इनका जो वर्क है उसके लिए। He is known for his influential thinking towards devotional Hinduism. The great poet Sant Ramanuja was an eminent teacher and the founder of Vishisht Advaita. He was an expert in Vedic scriptures. वेदों के जानकार थे। एक कम्युनिटी ऑफ विष्णु डिवोटी जो लोग हैं वो फॉलो करते हैं इनके पाथ को, सोशल रिफॉर्म्स के लिए भी जाने गए। कैथलीन नोवाक हंगरी में पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। कैथलीन नोवाक हंगरी में पहली महिला राष्ट्रपति। यून सुक इयोल साउथ कोरिया में पहले प्रेस-, ये नए प्रेसिडेंट, साउथ कोरिया में नए प्रेसिडेंट यून सुक इयोल। गौतम बुद्धा की लेटी हुई मुद्रा में एक स्टैचू बनाया जा रहा है सबसे बड़े साइज में। इस तरह का एक स्टैचू कुशीनगर में भी देखने को मिलेगा आपको। गौतम बुद्धा को महापरिनिर्वाण, जहाँ पे उनको निर्वाण प्राप्त हुआ या जहाँ उनकी डेथ हुई कुशीनगर में, वहाँ पर भी एक स्टैचू आपको दिखेगा लेटी हुई अवस्था में। तो उससे भी बड़े साइज का एक स्टैचू बनाया जा रहा है बोध गया बिहार में, the largest reclining statue of Lord Buddha.
बोध गया बिहार, 30 फीट ऊंचा 100 फीट लंबा, 30 फीट ऊंचाई होगी, 100 फीट लंबाई होगी। सेबी की नई हेड कौन बनी है? सेबी स्टॉक मार्केट को डील करता है, जैसे बैंकिंग सेक्टर को आरबीआई डील करती है, वैसे स्टॉक मार्केट को सेबी डील करता है, securities exchange board of India. तो यहाँ पे नई चेयरपर्सन बनी है माधबी पुरी, जिन्होंने रिप्लेस किया है अजय त्यागी को। माधबी पुरी, इन्होंने रिप्लेस किया है अजय त्यागी को। तो फरवरी 28 2022 गवर्नमेंट ने माधबी पुरी इनको नया चेयरपर्सन नियुक्त किया है। पहली महिला चेयरपर्सन है सेबी में। 28 फरवरी 2022 गवर्नमेंट ने माधबी पुरी को नियुक्त किया सेबी के नई चेयरपर्सन, पहली वुमेन चेयरपर्सन है सेबी में, और अजय त्यागी को रिप्लेस किया। सेबी का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। सेबी का हेडक्वार्टर स्थित है मुंबई। बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट के पोलियो इराडिकेशन के क्षेत्र में पाकिस्तान में इनकी संस्था ने अच्छा काम किया है, जिसके लिए इनको दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान वहाँ का हिलाल ए पाकिस्तान ये सम्मान दिया गया। बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट के जो फाउंडर, पोलियो इराडिकेशन के क्षेत्र में इनकी संस्था ने अच्छा काम किया। इनकी संस्था ने Bill and Melinda Gates Foundation, Bill and Melinda Gates Foundation polio eradication के क्षेत्र में काफ़ी समय संस्था काम कर रही है। तो इनको पाकिस्तान का दूसरा सबसे बड़ा सम्मान दिया गया है हिलाल ए पाकिस्तान। भारत के नए आर्थिक सलाहकार, मुख्य आर्थिक सलाहकार अनंत नागेश्वरन के सुब्रमण्यम चले गए हैं, अब इस समय बने हैं Anant Nageswaran. The government of India has appointed Anant Nageswaran as the new chief economic adviser, नए मुख्य आर्थिक सलाहकार। और पीएम इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल जो है उसके चेयरमैन कौन है? बिबेक देबरॉय। दोनों अलग क्वेश्चन है ये। चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर मुख्य आर्थिक सलाहकार सरकार के अनंत नागेश्वरन, जबकि prime minister economic advisory council PMEAC में कई सदस्य हैं, उनके चेयरमैन है Bibek Debroy. Olympic gold medal winner Neeraj Chopra, javelin throw में मिला था ना इनको भाला फेंकने में। Olympic gold medal winner Neeraj Chopra javelin throw में मिला था इनको। इनको हाल ही में सम्मानित किया गया है परम विशिष्ट सेवा मेडल के नाम से। इनको हाल ही में एक सम्मान दिया गया है परम विशिष्ट सेवा मेडल, परम विशिष्ट सेवा मेडल। ठीक है, चलो इसको आज यहीं तक रखते हैं। क्लास वगैरह चल रही है, मैं बता देता हूँ जो पॉलिटी हमारा जुडिशियरी, इंडियन जुडिशियरी तक हम पहुँच चुके हैं। उसमें सुप्रीम कोर्ट वाला पार्ट हमने पढ़ा दिया है, हाई कोर्ट वगैरह के बारे में कल डिस्कस करेंगे। तीस तारीख तक हम कोशिश कर रहे हैं कि पॉलिटी कंप्लीट हो जाएगा। पॉलिटी का तीस तारीख तक का शेड्यूल है, तीस तक कंप्लीट हो जाएगा। चार फरवरी से शुरू होगा उसमें इंडियन हिस्ट्री, इंडियन हिस्ट्री में भी एंशिएंट इंडिया पहले।
SSC JE R RRB PCS ये वाले जो स्टूडेंट हैं SSC JE and state AE category, unacademy की जो ये वाली कैटेगरी है SSC JE and state AE category, इस कैटेगरी में पॉलिटी ख़त्म हो जाएगा तीस तक, पहला सब्जेक्ट जो नए बैच का। ग्यारह जनवरी को नया बैच शुरू किया था, उसका पहला सब्जेक्ट पॉलिटी कंप्लीट होगा। ग्यारह जनवरी को नया बैच शुरू किया था, उसका पहला सब्जेक्ट पॉलिटी कंप्लीट होने वाला है। दूसरा सब्जेक्ट चार फरवरी को इंडियन हिस्ट्री शुरू होगा। इंडियन हिस्ट्री के भी तीन हिस्से हैं, एंशिएंट, मेडिवल, मॉडर्न। इसके भी तीन part, ancient, ancient Indian, ancient model, medieval, modern, ये तीन पार्ट। एंशिएंट शुरू करेंगे पहले इसमें चार फरवरी को। तो अगले महीने में पूरी कोशिश है कि हिस्ट्री कंप्लीट हो जाए। अगले महीने में हिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद फिर geography, life science, GK current affair, environment, ये सब रहेंगे। अभी फ़िलहाल फरवरी तक का शेड्यूल क्लियर है, इसके बाद का क्या प्लान करेंगे वो इसके बाद ही तय होगा। तो पहला पॉलिटी, दूसरा हिस्ट्री। किसी का कुछ कंसर्न है, कुछ पूछना हो पूछ लीजिए। क्वेश्चन प्रैक्टिस जो लोग जीएस क्वेश्चन की जानना चाहते हैं, GATE and ESE category में चले जाओ, उसमें स्पेशल क्लास में मैंने अलग अलग एग्जाम के भी क्वेश्चन बहुत सारे कराए हुए हैं। जीएस की क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए जिनको आरआरबी देना है, एसएससी जेई देना है, वो वाले क्वेश्चन मैंने GATE and ESE category में स्पेशल क्लास में चले जाओगे, काफ़ी सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे जीएस क्वेश्चन प्रैक्टिस के नाम से। पर वो special class GATE and ESE category में अवेलेबल है क्वेश्चन, क्योंकि वहाँ पर स्पेशल क्लास थी, मैंने क्वेश्चन प्रैक्टिस वहीं पर करा दिया था। और फ्री स्पेशल क्लासेस हैं, अगर क्लास ओपन करने के लिए कोड मांगे जीएस लाइव कोड डाल सकते हो आप। GATE and ESE category में free special classes question practice वहाँ से कर सकते हैं। अगर कोड मांगता है, कोई नया बच्चा एनरोल कर रहा है तो जीएस लाइव नाम से है वो, फ्री क्लासेस, स्पेशल क्लास और यूट्यूब पे चार्जेस नहीं है। ठीक है, चलो कल परसों दो दिन भी क्लासेस रहेंगी इसी टाइम पर। कल और परसों जो यूट्यूब का टाइम है वो भी यही टाइम रखेंगे। कल का टाइम भी सेम है, परसों का टाइम भी सेम है। प्रवीण ने लिखा है Civil engineering स्टूडेंट हैं, फिफ्टी फाइव सिक्सटी सिक्सटी मार्क्स आ रहे हैं टेस्ट series में, how to improve. Improvement यही कि टेस्ट series में किन टॉपिक में गलती कर रहे हो, जिन टॉपिक में गलती कर रहे हो उनको रिवाइज करो, रिवीजन पे ध्यान देना पड़ेगा। दो तरीके हैं, रिवीजन ठीक से हो और निगेटिव कम करें।
जिन जिन क्वेश्चन में प्रवीण 80% तक श्योरिटी हो उनमें तो रिस्क लिया करो, 50-50% चांस है उनको मत किया करो। तो दो तरीके हो सकते हैं, रिवीजन थ्री ठीक से किया जाए और टेस्ट पेपर में जिन टॉपिक में गलतियां करें वो टॉपिक ठीक से रिवाइज करें और नेगेटिव कोशिश करें मिनिमाइज करने की, तुक्के ना लगाएं। 80% से ऊपर श्योरिटी तभी रिस्क लेना है क्वेश्चन पे। ठीक है क्लास, थैंक यू।